Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang. Bang, bang. Bang.
सोहणियो, सजनों, बेलियो ते मित्रों, मैं हूँ आपकी होस्ट आर व्लॉग्स। मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली को मेरा प्यार भरा सलाम। उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी हों, दुनिया के जिस ख़ित्ते में हों, आप खैर आफ़ियत से हों। आमीन। यहाँ बज रहे हैं सुबह के नाइन ओ क्लॉक और मैं कर रही हूँ ब्रेकफास्ट की तैयारी। बच्चों को स्कूल छोड़कर आकर मैं बना रही हूँ अपने और अपने हस्बैंड के लिए नाश्ता। बच्चों को पहले ही नाश्ता करवा कर और उनके लंच तैयार कर कर मैं स्कूल भेज देती हूँ और जब मैं घर आती हूँ तो उसके बाद मैं और मेरे हस्बैंड करते हैं नाश्ता। आज मैंने चीज़ ऑमलेट बनाया है। चीज़ ऑमलेट मेरा और मेरे हस्बैंड का फेवरेट है। रोज़ाना पराठे खा खा कर बोर हो जाते हैं तो आज मैंने सैंडविच बनाया है और साथ मैंने बाकर खानी रखी थी क्योंकि चाय के साथ मुझे बाकर खानी बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ यूके में पाकिस्तानी बाकर खानी तो नहीं मिलती, पाकिस्तानी बाकर खानी का तो अपना टेस्ट था, पर ये बाकर खानी भी बहुत मज़े की होती है। नाश्ते के बाद मैंने घर के थोड़े से काम किए, बर्तन धोए, किचन की सफाई की और घर की सफाई की। उसके बाद मैंने लंच की तैयारी शुरू कर दी। लंच में मैंने आज पाए बनाए थे। पाए मुझे बहुत पसंद हैं। मेरे हस्बैंड तो पाए नहीं खाते, लेकिन आज उन्हें पाए बहुत मज़े के लगे थे और उन्होंने भी शौक़ से रोटी खाई। मैं तो हर चीज़ खा लेती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं दाल, सब्ज़ी, गोश्त हर चीज़ खा लेती हूँ। बस चीज़ें हलाल और पाक तैयब होनी चाहिए। शाम के चार बज चुके हैं और मैंने अपने इन लॉस को चाय पर इनवाइट किया है। चाय तो एक बहाना होती है, असल मकसद ये होता है कि हम सब इकट्ठे होकर बैठ जाएं और एक अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करें।
मैंने फ़िश बनाई थी। फ़िश तो सबको पसंद होती है और बहुत जल्दी से बन जाती है और इसका जायका भी लाजवाब होता है। मैं तलापिया फ़िश यूज़ करती हूँ। ये बहुत ही मज़े की बनती है। आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा कि आप अपने अपने एरियाज़ में कौन सी फ़िश यूज़ करते हैं। इसके अलावा मैंने बनाए थे बच्चों के लिए नगट्स एंड चिप्स, क्योंकि बच्चे नगट्स और चिप्स बहुत शौक़ से खाते हैं। यहाँ पर एक फ़नी वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। मेरा जो छोटा बेटा है वो मैकडोनल्ड्स की नगेट्स चिप्स खा लेता है, पर अगर घर में दें तो वो नहीं खाता। तो लास्ट टाइम जब हमने मैकडोनल्ड ऑर्डर किया था तो मैंने चिप्स का जो रैपर होता है वो रख लिया था और उसको इस दफ़ा चिप्स उसी रैपर में डाल कर दी थी और वो मैकडोनल्ड की चिप्स समझ कर खा गया था। आप लोग बताइएगा कि आपके बच्चे भी क्या ये सब कुछ करते हैं। इसके अलावा मैंने चिकन विंग्स बनाई थी और पॉपकॉर्न थे और मीठे में हमने कैरेट केक मंगवा लिया था, क्योंकि कैरेट केक बहुत मज़े का लगता है चाय के साथ। फिर रात को सेवन ओ क्लॉक मैंने ये गिफ्ट आप देख रहे होंगे, मैंने इनको रैप किया था। यहाँ पर क्रिसमस जब होता है तो हम टीचर्स को गिफ्ट देते हैं। लास्ट टाइम मैंने टीचर्स को चॉकलेट्स और बुके दिए थे, तो इस दफ़ा सोचा कोई डिफरेंट चीज़ दूँ। तो सटन में एसडा के सामने एक जो है अंकल जो है वो स्टॉल लगाते हैं बर्तनों का, उनसे मैंने ये बर्तन बाय किए थे। बहुत ही मुनासिब प्राइस पर थे और क्वालिटी भी काफ़ी हाई थी। तो मैंने उनसे कैंडी बॉक्सेस लिए थे और दो फ्रूट बॉल्स लिए थे। बस मैंने उनको रैप कर दिया था और कार्ड्स के साथ टीचर्स को मैंने वो दे दिए थे। पाकिस्तान में हम जैसे ईद पर देते हैं कार्ड्स टीचर्स को या फ्रेंड्स को, तो यहाँ हम क्रिसमस पर देते हैं। रात के ग्यारह बजे मेरा कुछ स्नैक खाने को दिल चाह रहा था। मैंने शकरकंदी को माइक्रोवेव में रख दिया और 850 मिनट्स का मैंने इसको वेट लगा दिया। उसके बाद मैंने इसको माइक्रोवेव से निकाल कर ठंडा होने के लिए रख दिया और इसके बाद मैंने इसको पील ऑफ कर लिया। छिलका उतारने के बाद मैंने इसको नाइफ़ से कट कर लिया। ये स्नैक बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत इंस्टेंट स्नैक है। अगर आपका भी कुछ खाने को दिल करे तो आप ये बना सकते हैं। कट करने के बाद मैंने फ्रेश लेमन इस पे छिड़का था।
अगर आपके पास फ्रेश लेमन ना हो तो आप लेमन जूस भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इस पर चाट मसाला ऐड किया था। आप लोग भी Sweet Potato की ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी सॉफ्ट बनी है, ये देखें। इस तरह अब हमें बॉयल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जल्दी से स्नैक घर पर तैयार कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा आज का दिन अच्छा लगा होगा। बहुत जल्द मुलाकात होगी एक नए व्लॉग्स के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़।